हलो दोस्तो मैं हूँ राकेश और यूट्यूब के चानल जाफा इंडिया में आपका स्वागत करता हूँ आज की वीडियो बनाने का टॉपिक के हीट स्रेस में पक्षी कैसे प्रतिक्रिया देते है इसके कुछ स्टेजेस होती है जो आप पिक्चर में देख रहे हो जैसे की कन्वेक्षन, कंड़क्षन, रैडियेशन, इवैपरोटिंग, कुलिम आप ही हम एक एक करके इनका मतलब समझ लेते हैं पहला है कन्वेक्षन इसमें मुर्गी अपनी गर्मी को चारो तरफ मोजूद ठंडी हवा के जरिये से निकाल देती है इसके लिए मुर्गी अपने फंकों को गीरा लेती है और कभी-कभी तेजी से फड़पडाती भी है दूसरा है कंड़क्षन, इस तीती में जब मुर्गी किसी ठंडी वस्तु के संपर्क में आती है यह मुर्गी का तापमान कम करने में ज़्यादा उपयोगी नहीं होती है चॉता है, एवैपोरिटिंग कोलिंग गर्मियों में बर्ड मुझ खोलके सास लेती रहती है, उसको पैंटिंग बोलते है तो ये evaporating cooling है जो bird खुद को ठंडा रहने के लिए करता है इस तरह से bird response करता है heat stress में उमीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी आने वाली वीडियो देखने के लिए इस चैनल को subscribe करे और वीडियो को like करे, share करे और bell icon को जरूर दबाए ताकि पोल्टरी से जुड़ी कोई भी information आपसे चूटे नहीं